इस न्यूज के प्रायोजक हैं अर्थ डायग्नोस्टिक मधुबन उदयपुर।
चुनाव के दिनों में कई वीडियो ऐसे वायरल होते हैं जो पूरे के पूरे रुझान पर ही प्रभाव डाल देते हैं। अब ऐसे वीडियो की क्या सत्यता है यह कोई नहीं बता पाता, लेकिन यह वीडियो जब जब भी वायरल होते हैं दूसरी पार्टी को सफाई देनी ही पड़ती है। बांसवाड़ा संसदीय क्षेत्र का एक वीडियो इन दिनों तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक उत्तेजित युवा भाजपा का काफिला रुकवाता है और सरपंच की गाड़ी पर लगे बीजेपी के झंडे को हटाकर गाड़ी में ही फेंक देता है। साथ ही कहता है कि सरपंच साहब, आपकी इज्जत करता हूं, आप मेरे पिताजी की उम्र के हैं, लेकिन हमारे बच्चों के आरक्षण बेचने वाली पार्टी, संविधान बदलने वाली पार्टी का आप समर्थन कर रहे हैं। आपके बच्चे नहीं पढ़ते क्या? यह झंडे गाड़ी पर मत लगाना, लगाना हो तो घर की छत पर ही लगाना। इस बात पर गाड़ी में बैठे बैठे ही सरपंच साहब ने कह दिया, औकात में रहना। तो युवक और उत्तेजित हो गया और कह दिया, औकात में ही हूं, एफ I R दर्ज करवा देना। विकास सिहरोत, रमेश सिहरोत, साकरियावाड़ा। आसपास और भी गाड़ियां बीजेपी की होती है, लेकिन उसमें से कोई नहीं निकलता है। करीब एक मिनट छब्बीस सेकंड के इस वीडियो के अंत में युवक यह कहता हुआ भी दिखा कि जो करना है वो कर लेना, बीजेपी के चक्कर में समाज के बच्चों को बेच दिया तुमने।
क्या होता है ये? ये तुमको हम क्या बच्चे हमारे पढ़ाई छोड़ कर हम ये इतना अच्छे से क्या कर रहे हैं? तुम्हारी डंडियाँ डाल दो अंदर, यहाँ पे चलनी चाहिए, ठीक है ना?
पढ़ाई क्यों छोड़ी आपने? अरे पढ़ाई क्यों छोड़ी आपने? पढ़ाई क्यों छोड़ी आपने?
चलाओ हिसाब से।
ज्यादा ज्यादा वो मत करना, आप आपके आपके औकात में रहो।
सरपंच साहब आपके रेस्पेक्ट आपके रेस्पेक्ट करता हूँ, आप सीनियर हो मेरे मेरे क्या मेरे पापा के पापा के बराबर हो, आपकी मैं इज्जत करता हूँ। पर समाज की जो हमारा संविधान बेचने वाले, हमारे बच्चों के आरक्षण बेचने वाली पार्टी को हम समर्थन कभी नहीं करेंगे। और उसका समर्थन आप कर, तो आप क्यों कर रहे हो? आपके बच्चे नहीं है क्या?
तुमको तुम, तुमको
आपके बच्चे नहीं पढ़ रहे क्या? आपके बच्चे पढ़ रहे कि नहीं पढ़ रहे? सरपंच साहब आपके बच्चे पढ़ रहे कि नहीं पढ़ रहे?
तुम्हारी वो रो,
पार्टी अंदर डाल देना, झंडी यहाँ पे लगाना सरपंच साहब, लगानी है घर पे लगा देना।
आप आपकी औकात में रहना, आप आपकी औकात में रहो।
कौन औकात में हूँ मैं, ऐसा हो तो एफ I R कर लेना। विकास सिनेमा, रमेश सिनेमा, सागरापाड़ा। औकात में हूँ मैं, ऐसा हो तो एफ I R कर लेना। विकास सिनेमा, रमेश सिनेमा, सागरापाड़ा, ठीक है, कर लेना जो करना वो, ठीक है। हाँ निकल लेना गाड़ी।
विकास रहा होता है। हाँ, बीजेपी के चक्कर में समाज के बच्चों को भेज दिया तुमने।
इस पूरे वीडियो को देखने के बाद यह तो समझ में आ रहा है कि भाजपा के कार्यकर्ता को धमकाया जा रहा है और पार्टी का प्रचार करने और झंडी नहीं लगाने की हिदायत दी जा रही है। प्रथम दृष्टया यह लगता है कि यह काम भारत आदिवासी पार्टी के कार्यकर्ता द्वारा किया जा रहा है। इस पूरे मसले पर बाप के राष्ट्रीय अध्यक्ष मोहनलाल रोत ने कहा कि चुनाव के दिनों में इस तरह का वीडियो आना आम बात है। यह भाजपा के ही लोगों का षड्यंत्र है। हमारे प्रचार प्रसार के कारण जो भीड़ जुट रही है, हमारा प्रत्याशी अच्छी पोजीशन में आ गया है, इसलिए यह लोग ऐसी साजिश रच रहे हैं। सच्चाई, लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए हम निकले हैं। बस यह हमें बदनाम करने का काम करके वोटिंग को प्रभावित करना चाह रहे हैं। जीत हमारी हर हाल में होगी। वहीं बाप के राष्ट्रीय नेता कांति भाई रोत ने Udaipur News को जोहार करते हुए कहा कि लोकतंत्र में सबको लड़ने का अधिकार है, कानून व्यवस्था को मानने वाले हैं। अगर यह कार्यकर्ता हमारा है तो अनुशासनात्मक कार्रवाई करेंगे, लेकिन देखने से लग रहा है कि यह बीजेपी का ही कार्यकर्ता है और यह एक साजिश रची गई कि अगर हमारा कार्यकर्ता है तो संविधान स्वरूप कार्रवाई करेंगे।
एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसके अंदर बांसवाड़ा का एक युवक सरपंच सरपंच जो वहां पर बीजेपी से हैं, उनकी गाड़ी को रोक रहे हैं, उनका झंडा उन्होंने उतरवाया और ये बात तक कह रहे हैं कि भाई जो संविधान को बदलने की बात कर रहे हैं, जो संविधान में क्योंकि बच्चे भी पढ़ रहे हैं, आरक्षण को खत्म करने की बात करने को लेकर उनसे काफी बहस भी कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो क्या आपकी पार्टी के समर्थक इस तरह की कार्रवाई करते हैं क्या?
जी जी। अ, देखिए ये अ, इन्हीं लोगों का षड्यंत्र है। ऐसा कोई हमारा समर्थक या हमारा कार्यकर्ता इस तरह की कोई घटना नहीं करता है। हम लोग शांतिप्रिय ढंग से इस एरिया में चुनाव लड़ना चाह रहे हैं।
जी।
अ, जैसा कि आप सब सोशल मीडिया के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से देख रहे हो, हमारे जो <clears throat> प्रचार प्रचार में जितनी भीड़ जुट रही है, हमारा जो कैंडिडेट है वो अच्छी पोजीशन में है। इसको देखते हुए ये लोग इस तरह के तरह तरह के षड्यंत्र कर रहे हैं। जैसा कि पिछली बार मानगढ़ सम्मेलन में इस तरह का एक कृत्य बताया गया था कि कुछ कांग्रेस के झंडे उतार दिए गए इसके द्वारा, इनके द्वारा करके। ये सिर्फ हमारे लोगों को गुमराह करने का और वोटों को डाइवर्ट करने का ही तरीका है इन लोगों का।
जी।
और ये शुरू से षड्यंत्र करते आ रहे हैं। आप जैसा कि इतिहास उठा के देख लेंगे तो इतिहास में भी इस तरह के कृत्य होते आ रहे हैं।
जी।
जैसे आप हमारे यहाँ लोकल लेवल पे अगर आप देखते हैं, हमारे बहुत बड़े संत हुए थे मावजी महाराज।
जी।
मावजी महाराज ने ढाई सौ साल पहले जो जो बातें की, जिन जिन चीज़ों को उन्होंने कहा वो आज पूरी होती आ रही है, सच साबित होती आ रही है।
जी।
लेकिन उन्हीं मावजी महाराज के लिए एक भजन गाया जाता था, गीत गाया जाता था कि मावजी गाड़ो केवा, मतलब गाड़ो का मतलब पागल,
जी।
मतलब इतनी सच बातें करने वाले को भी पागल कहा गया उस उस समय में।
जी।
तो ठीक उसी तरह से षड्यंत्र आज भी वही हो रहा है। हम लोग सच्चाई, लोकतंत्र, संविधान को बचाने के लिए हम लोग निकले हैं, तो कहीं न कहीं लोग हमारी सच को स्वीकार कर रहे हैं, हमारी जो भावना है उसको समझ रहे हैं और हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तो इस हिसाब से ये लोग षड्यंत्र करके ये हमारे को बदनाम करना चाह रहे हैं। बाकी ऐसा कोई हमारे समर्थक।
तो सीधे तौर पर आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो जो क- वीडियो जो वायरल हो रहा है जिसमें वो व्यक्ति जो बीजेपी के सरपंच को रोक रहा है, वो आपकी पार्टी का कार्यकर्ता नहीं, वो उन्हीं के द्वारा रचित षड्यंत्र है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल मैं वही कहना चाह रहा
और जीत को लेकर कितना आश्वस्त हैं?
हूँ। जीत को लेकर सर, जैसा कि लोकतंत्र में आप जानते हैं हार जीत होती रहती है। हम लोग हार जीत को लेकर नहीं चल रहे हैं। हम लोग तो लोगों में एक विश्वास बनाने के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए काम कर रहे हैं और हम तो पूरी तरह से डूंगरपुर बांसवाड़ा सीट के लिए आश्वस्त हैं, हम हर हाल में जीत रहे हैं।
एक विषय में आपसे जानकारी चाहता हूं कि एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसके अंदर बाप पार्टी का एक कार्यकर्ता बीजेपी के सरपंच की गाड़ी पे लगा बीजेपी का झंडा उतार कर उनकी गाड़ी में वापस रखवा देता है, तो ये इस तरह का रवैया रहता है कि आपके कार्यकर्ताओं का?
ये इस प्रकार का रवैया हमारे कार्यकर्ताओं का नहीं रहता है, क्योंकि लोकतंत्र में सबको लड़ने का अधिकार है, चाहे वह कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे अन्य कोई दल हो।
जी। जी।
तो कानून व्यवस्था को हम लोग मानने वाले हैं और जिस प्रकार से हमारे कार्यकर्ता ने कुछ इस प्रकार का अगर किया है, अगर वो कार्यकर्ता हमारा है तो हम लोग उसके ऊपर हम हमारा हम अनुशासनात्मक कार्रवाई करेंगे।
जी।
लेकिन मुझे ऐसा भी लगता है कि हो सकता है कि बीजेपी का कार्यकर्ता हो और उसने ही झंडा उतार दिया हो और ये कहलवा दिया हो कि ये बाप का कार्यकर्ता है।
जी। अच्छा। अच्छा।
देखो, चुनाव है, चुनाव में कुछ भी हो सकता है,
जी।
इसलिए चुनाव के अंदर हो सकता है वो कार्यकर्ता हमारा है कि नहीं है, उसकी जांच करेंगे हम लोग। हम कुछ भी नहीं कह सकते अभी, क्योंकि मैं थोड़ा सा बाहर हूँ।
जी। अगर आपकी पार्टी का कार्यकर्ता हुआ तो उसके ऊपर क्या कार्रवाई की जाएगी?
हमारी पार्टी का कार्यकर्ता हुआ तो हम उसको प्राथमिक सदस्य बनाए तो प्राथमिक सदस्यता से उसको रद्द कर देंगे हम लोग
जी।
और अनुशासन में कार्रवाई करेंगे। भविष्य में कोई ये इस प्रकार की कुकृत्य नहीं करेगा था, लिखित रूप में हमको देंगे स्टाम्प पर, तो हम आने वाले समय में उनको प्राथमिक सदस्य बनाएंगे। और कोई छोटे मोटे चुनाव लड़ने चाहते हैं, जिला परिषद है, पंचायत समिति है और हमारे समर्थन से सरपंच है, और हो सकता है अच्छा वर्कर हो, बड़ा हो, तो आने वाले समय का एम एल ए वगैरह लड़े तो लिख के देगा, तो हम लोग इस प्रकार नहीं करूँगा तो हम लोग उसको वापस पार्टी में लेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि हमारे कार्यकर्ता ने किया होगा।